अथ पंचमोऽध्यायः। अर्जुन उवाच, संन्यासं कर्मणां कृष्ण पुनर्योगं च शंससि यच्छ्रेयतयोरेकं तन्मे ब्रूहि सुनिश्चितम्। संन्यासः कर्मयोगश्च निःश्रेयस्करावुभौ तयोस्तु कर्म संन्यासात् कर्मयोगो विशिष्यते। ज्ञेयः स नित्य संन्यासी यो न द्वेष्टि न कांक्षति निर्द्वंद्वो हि महाबाहो सुखं बंधात् प्रमुच्यते। सांख्ययोगो पृथक बालाः प्रवदन्ति न पंडिताः एकम अप्यास्थितः सम्यक् उभयोर्विन्दते फलम। यत् सांख्यैः प्राप्यते स्थानं तद योगैरपि गम्यते। एकं सांख्यं च योगं च यः पश्यति स पश्यति। <clears throat> संन्यासस्तु महाबाहो दुःखम आप्तुम अयोगतः योगयुक्तो मुनिर्ब्रह्म न चरेणाधिगच्छति। योगयुक्तो विशुद्धात्मा विजितात्मा जितेन्द्रियः सर्वभूतात्म भूतात्मा कुर्वन्नपि न लिप्यते। नैव किंचित करोमीति युक्तो मन्येत तत्त्ववित्। पश्यन् शृण्वन् स्पृशन् जिघ्नन् अश्नन् गच्छन् स्वपन् श्वसन् प्रलपन् विसृजन् गृह्णन् उन्मिषन् निमिषन्नपि इंद्रियाणि इंद्रियार्थेषु वर्तन्ते इति धारयन्। ब्रह्मण्याधाय कर्माणि संगं त्यक्त्वा करोति यः लिप्यते न स पापेन पद्मपत्रमिवाम्भसा। कायेन मनसा बुद्ध्या केवलैरिन्द्रियैरपि योगिनः कर्म कुर्वन्ति संगम त्यक्त्वात्मशुद्धये। युक्तः कर्म फलं त्यक्त्वा शांतिम आपनोति नैष्ठिकीम। अयुक्तः काम कारण फले सक्तो निबध्यते। सर्वकर्माणि मनसा संन्यस्यास्ते सुखं वशी नवद्वारे पुरे देही नैव कुर्वन्न कार्यन्। न कर्तृत्वं न कर्माणि लोकस्य सृजति प्रभुः न कर्मफल संयोगं स्वभावस्तु प्रवर्तते। नादत्ते कस्यचित् पापं न चैव सुकृतं विभुः। अज्ञानेनावृतं ज्ञानं तेन मुह्यन्ति जन्तवः। ज्ञानेन तु तदज्ञानं येषां नाशितमात्मनः तेषाम् आदित्यवज् ज्ञानम प्रकाशयते तत्परम। तद्बुद्धयस्तदात्मानस् तन्निष्ठास्तत्परायणाः गच्छन्त्य पुनरावृत्तिं ज्ञान निर्धूत कल्मषाः। विद्या विनय संपन्ने ब्राह्मणे गविहस्तनि शुनचैव श्वपाके च पंडिताः समदर्शिनः। यहैव तर्जितः सर्गो येषां साम्ये स्थितं मनः निर्दोषं हि समं ब्रह्म तस्मात् ब्रह्मणि ते स्थिता। अभी तक भगवान ने कर्मयोग की विशेषताएं बताई। दस इंद्रियों से और दस प्राणों से कर्म करता हुआ दस प्राण हैं, पंचमुख प्राण, मुख्य पंच प्राण और पांच उप प्राण, उनसे करता हुआ भी वो अकर्ता बना रहता है, क्योंकि एक तो उसमें अहम नहीं होता है। नैव किंचित करोमीति युक्तो मन्येत तत्ववित्। अहम क्या है? जब मनुष्य में अपने में कर्तृत्व की प्रतीति होती है तो अहम है, बड़ा सूक्ष्म है। अहम माने यही नहीं था कि मैं अहंकार की वृत्ति, अहंकार की वृत्ति बड़ी सूक्ष्म है। एक होते स्तंभ, ऐंठ, वो भगवान ने इसको अलग-अलग बताया है।
जब आसुरी संपत्तियों को वर्णन किया भगवान ने, दंभो दर्पोभिमानश्च क्रोधः पारुष्यमेव च, सोलहवें अध्याय में भगवान ने आसुरी संपत्तियों को वर्णन किया है चौथे श्लोक में, सोलह बटे चार। दंभ, दर्प, अभिमान, क्रोध, पारुष्य, कठोरता, अज्ञान। दर्प को अलग कहा, अभिमान को अलग कहा। यद्यप दोनों एक से ही लगते हैं, लेकिन फर्क है। जभी तो भगवान ने अलग कहा है। अभिमान और दर्प, इनमें फर्क है। एक होता है अहम वृत्ति, वो अंतःकरण का एक धर्म है और अंतःकरण की चार वृत्तियां हैं। एक तो है सबसे पहले मन, वो संकल्प करता है। बहुत से संकल्प आते हैं मन में। ये संकल्प क्या है? क्लिपि संपद्यमाने धातु से कल्प बनता है। मन वैसा बनना चाहता है, संपद्यमाने माने वैसा बनना चाहता है। तो मन का जो पहला फंक्शन है, पहली क्रिया है अंतःकरण की, वो है संकल्प। क्या बनना चाहता है मनुष्य, पहले सोचता है, तो वो है संकल्प।
बहुत सी बातें मन में उठती हैं, बहुत सी बातें उठा करती हैं, लेकिन बहुत सी बातें एक साथ नहीं हो सकती हैं। उनमें से निश्चय करता है हमको ये करना है। सवेरे उठा, जैसे सवेरे उठ करके इससे मिलना उससे मिलना, पहले ज़रूरी है किससे मिला जाए। तो उन बहुत से संकल्पों में एक का निर्णय करना, उसको निश्चय कहते हैं। वो दूसरी वृत्ति है अंतःकरण की। निश्चय कर लिया कि हमको यही करना है, वो काम बुद्धि करती है। मन ने संकल्प किया, संकल्प बहुत से होते हैं, बुद्धि ने निश्चय किया और निश्चय के बाद उस काम को करने लग गए। उसके बाद निश्चय करने के बाद जब उस काम को हमने किया तो तीसरी वृत्ति है अहम। उसमें अहम में ही सुख दुख की प्रतीति होती है, अहम में ही मान अपमान की प्रतीति होती है। हम काम कर रहे हैं, ये वृत्ति है, इसकी प्रतीति अहम में होती है। अहम को अनुभवात्मिका वृत्ति कहा गया है। मनुष्य कर्म कर रहा है, ये उसका अनुभव होता है कि मैं कर्म कर रहा हूं। लेकिन उस अहम के बाद जब संस्कार बनता है, वो चित्त की वृत्ति है। चिनोती, चित्त कई शब्द से बनते हैं। चिति संज्ञाने से भी चित्त बना है। सबसे पहले आत्म तत्व का प्रकाश चित्त में ग्रहण करता है, चेतना का रिसीवर है, इसलिए उसको चित्त कहते हैं।
और चिनोति संग्रहों को चुनता है, तो इसलिए भी इसको चित्त कहते हैं। संग्रह वहीं जमा होते हैं, पड़ते हैं। ये संस्कार, संस्कार क्या है? संस्कार हैं जैसे राग क्या है, द्वेष क्या है, एक संस्कार है। सुखानुशयी रागः, दुखानुशयी द्वेषः। राग द्वेष की परिभाषा भगवान पतंजलि ने किया कि सुख के पीछे, अनुमाने पीछे रहने वाली बहुत सी बातें हैं, वो राग है। सुखानुशयी राग। सुख के पाने के बाद और चीज़ें जो आती हैं पीछे से कि हमको और मिल जाए, जैसे हमने व्यापार किया, उसमें पैसा मिला तो और सोचते हैं और व्यापार कर लें और लाभ हो जाए, अधिक लिप्सा बढ़ गई। तो राग के अंदर बहुत सी बातें सुख के पीछे पैदा होती हैं, मन उसी में रंग जाता है, उसको राग कहते हैं। जो चीज़ मीठी लगती है वो अच्छी लगती है। सुख क्या है? सुख भी समझो व्याकरण से। सु माने सु सुन सुखे न, ख हृदयाकाश, जब आनुकूल्य न मालूम पड़े, अनुकूल हमारे हैं वो सुख है। दु दुस्थे न ख हृदयाकाश, जो हृदयाकाश या न्यायशास्त्र में लिखा है आनुकूल्यन वेदनीयम सुखम प्रातिकूल्यन वेदनीयम दुखम, न्याय वाले परिभाषा करते हैं।
कि अपने मन के अनुकूल जानना ये सुख है। आनुकूल्य ने वेदनीयम और प्रातिकूल्य ने वेदनीयम दुख है। मन के जो चीज़ प्रतिकूल दिखाई पड़े उसका ज्ञान हमको प्रतिकूलता से होवे। जैसे जाड़ा लगता है तो जाड़ा लगता है, वो क्यों लगता है? दुख की, वो सुख की प्रतिकूलता है उसमें, दुखे न वेदनीयम है, इसलिए वो जाड़ा लगता है। कई प्रकार की वेदनीय, वेदनीयता होती है। जैसे भगवान ने कहा कि छठवें स्कंद में कहा है, छठवें अध्याय में कहा है, जितात्मनः प्रशांतस्य परमात्मा समाहितः, छः बटा सात, शीतोष्ण सुख दुखेशु तथा मानापमानयो। शीतोष्ण ये वेदनीय है शरीर की दृष्टि से, सुख दुख वेदनीय है मन की दृष्टि से, मान अपमान वेदनीय है अहम की दृष्टि से। ये छह वेदनीय हैं, इनमें समान जो रहता है उसको परमात्मा मिलते हैं, क्योंकि समत्व ही परमात्मा है। और अभ्यास से शीत उष्ण सुख दुख मान अपमान ये समान हो जाते हैं। इसका अभ्यास करना पड़ता है। ये इनको अनुकूल वेदनीय बना लेना अभ्यास से ये समत्व है। सुविधावादी लोग बहुत जल्दी प्रतिकूलता में विक्षिप्त हो जाते हैं। तितिक्षा माने सहना, सब कुछ सह लेना, उसका अभ्यास करना, ये तपस्या है। इसीलिए इन छहों को अनुकूल वेदनीय बना लेना। जितात्मनः प्रशांतस्य परमात्मा समाहितः। शीतोष्ण क्या है? शरीर की अनुकूलता प्रतिकूलता। सुख दुख क्या है? मन की अनुकूल प्रतिकूलता। और मान अपमान अपमान ये अहं की प्रतिकूलता वेदनीयता। जो अपने अहम के प्रतिकूल है वो अपमान है, अहम के अनुकूल है मान है। तो यहाँ पर इन सबको समानता के स्तर पर ला देना यह अभ्यास से होता है और वो योग है सच्चा। सुमत्यम योग उच्यते। ये सारी चीज़ें मन के अनुकूल हैं, प्रतिकूल हैं, शरीर के अनुकूल हैं, प्रतिकूल हैं, अहंता के अनुकूल हैं, प्रतिकूल हैं। इनमें इनको तीन प्रकार की समानताएं भगवान ने बताई हैं छठवें अध्याय में। एक तो शरीर की, एक मन की और अहंता की, और एक ज्ञान विज्ञान तृप्तात्मा कूटस्थो विजितेंद्रिय युक्ति उच्चित्य लोगो योग्यो समलोष्टाश्म कांचन। एक पदार्थों की समता, सोना मिट्टी बराबर है, लोष्ट अश्म कंचन, मिट्टी का डला और पत्थर और कांचन बराबर, उसको योगी कहते हैं। द्रव्यों में समानता आ गई, विभिन्नता मिट गई, योगी बन गया। एक समानता होती व्यक्तियों में, मित्र, सुहृत, हितैषी, अरि, शत्रु, उदासीन, मध्यस्थ, द्वेष, बंधु, साधु और पापी, नौ, नौ, ये नौ हैं, ये व्यक्तियों के भेद हैं। सुहृद हितैषी लोग हैं तो हैं, मित्र जो अपने से प्रेम करता है, अरि माने शत्रु, जो अकारण शत्रुता रखते हैं। जैसे इसको हटाना भाई, रिकॉर्डिंग वाली, कुछ ऐसी बातें निकल जाती हैं जो बाहर लोग, कुछ लोग अनावश्यक फोड़ा-तोड़ी करते रहते हैं। ये इसलिए बताते हैं कि रोज़ ऐसी खबरें आती हैं। और अभी जय श्री कृष्णदास जी आए, रिकॉर्ड तो नहीं रहा है, बोले हमारे पास बंदन दास जी आए और उन्होंने।